नमस्कार देश टीवी के खास कारेक्रम खास बात में आपका स्वागत है जो कि आप जानते हैं कि इस कारेक्रम के मादल से हम आपके बीच किसी सक्सियत लेकर आते हैं आज उन्हीं सक्सियत में हैं सुर्जित सिंग जी जो की फिल्म इंडस्ट्री में अपना कदम बढ़ा चुके युवा हैं और बॉलीवड में निर्माता बतौर नोने पदारपन किया हुआ है तो सबसे पहले हमारी टीम के ओर से सुर्जित सिंग जी को मुश्कार कि शुरुआत जो करते हैं आपकी प्रिष्ट भूमी से शुरुआत करते हैं कि प्रिष्ट भूमी आप किस तरह से आपकी पढ़ाई लिखाई हुई कहां हुई और आपके परिवार में किस तरह इसमें आया अप तो मैं एकली विसली यूपी से रहने वाला हूं, यूपी अमेटी से रहने वाला फेमस डेस्टिक है हमारी सब जानते हैं मैंने अपनी पूरी पढ़ाई सब कुछ वहीं किया जो है वहां पर हमारे के निग के सब बिजने अशना माहौल था हमारे घर में जो है मेरे भाई स आपके पढ़ाई किस तरह से हुई कहां से अपने गैजुएशन किया किस तरह से घर में भी एक माहूल होता है कि बच्चा जब पढ़ता तो इसके नौकरी की आस रहती है हमारे हां कुछ इस तरह का नहीं था मैं इतले जब पढ़ाई मेरी चल रही थी मैं आठवी क्लास में था तो हमारा मतायन आपको कि हमारा स्टूडियो था तो मैं अक्सर जब इसकुल से निकलता था तो मैं वहां बैठ जाता था जाके भाई साब 2009 में वह शिप्ट हो गए जो पढ़ाई चलती है और जो है मैंने वहीं से दुरी पढ़ाई अपनी की और मतलब देखा थे तो आपकी जो प्रिश्ट भूमी है वह वैपारी जिस्टिकों से और जगस से ही जुड़ा हुआ था तो इसलिए आपने वैपार के छेतर में पिर आपने अगला पढ़ाओ क्या की जिए उसके बाद मैंने इसा बीटिया फोटोग्राफ चाहिए अडा हाठी मीट कुछ काना जबने और या इगुड़ी का रुक किया दिल्ली ब्लोगया थे पने였습니다 मेरे न से न से बिजनेशा उपको जाए और से मेरे मांझेल सब्सक्राइब। तो जैसे कि आपने कहा है कि दिल्ली में आपकी बिजनेस शिफ्ट हो गया, तो कौन-कौन से बिजनेस थे, किस तरह से उस बिजनेस को आपने आगे बढ़ाया? दिल्ली में हमने 2006 में मिनना वाटर प्लांट के सुरुगात किया, वही एक बिजनेस था हमारा जो हमारा एक बैक अप सपोर्ट था, और उसके बाद फिर वहां से बिजनेस को चलता है, मुंबई से दिल्ली, मुंबई से दिल्ली चल रहा था, बाद में यह हुआ कि अभी मुं और फिल्म इंडेस्ट्री में ही आप आना है, हाँ, यही सोच कि मैं मुंबई आया था, कि मैं कुछ करूँगा, मैं एक लिए मैंने मिजी कंपनी सुरू किया, कहीं ने कहीं से मैं टीस्टी से बड़ा प्रभावी था, गुलसन कुमार जी से, कि करते हैं काम, और मेना लग स सबस्ते हमारे पास एक धाई हजार मुजिक एलबन से कलेक्शन होगे, डिफरेंट अलग लेंग्वेज में, अच्छा, उसमें में कौन से लाग में सबसे जादा है, क्योंकि आप जैसे आप बॉलिएट में मॉंबई में हैं, तो महराष्ट माराथी होगा, और कौन-कौन स देखे, मैंने कंड़ भी किया है, माराथी भी किया है, हम लोगोंने, हिंदी किया है, वह सबसे ज़्यादा हमारे पास कलेक्शन हम भोचपरी कर रहा है, सबसे ज़्यादा भोचपरी कर रहा है, क्या लगत तर जो बॉलिएट से जो टच है, भोचपरी का बहुत ज़्याद लोग भी देखने वले जाता है यहां तक कई कंट्री अधर कंट्री में भी है यह जा फिल्में चलती है भोजपुरी जो है अधर लेंग्विज कैसा है कि वह 4-6 स्टेट में ही है मगर भोजपुरी की सीमा रिकाज़ बहुत लंबी है उसके देखने वाले और सुनने वाले ब देश में हर जगा हर स्टेट में आपको भोजपुरी सुनने और भोजपुरी वाले लोग मिल जाएंगे आपको हर डिश्टिंग मिलते हैं दूसरा कैसा है नहीं कि भोजपुरी का दाइरा नहीं ऐसा बढ़ गया है कि फीजी आप आप मोईसरस अधर ऐसी कई कंट्रियां ह जहां पर भोजपुरी को लाइक करते हैं वहां भोजपुरी को देखते हैं लोग जैसे कि आप शत्यसगर की हम बात करें तो शत्यसगर में भी भोजपुरी को लेके बहुत ज्यादा उसमें लोगों को देखने की इच्छा होती है तो उसमें आपने कभी उसमें फिल्म बन कि कि आप जिस महौल में रहते हैं आप उसी महोल के बारें सोचते हैं तो इसकी वज़र करें ने बोच पर दिया नहीं के लिए तो 2007 में जब आपने के मैंट एप तो अब तक आप जैसे बता रहे हैं धाई हज्जार उसमें गाने और उसमें तो उनके जो एक दौर था जो एलबम का बहुत अच्छा एक दौर हुआ करता था अब थोड़ा सा कम हो गया है तो उसमें कभी ऐसा लगा कि उसके लिए दिक्कते आ रही हो या 2007 में जब हम लोगों ने कंपनी सुरू किया था तब सीडी चलती थी उसके बाद क्या हुआ कि दीरे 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 यूटूब आ गया तो क्या ना बिजनेस भी कम हुआ और फिर हम लोगों ने दीरे दीरे मेनुफेक्चर बंद कर दिया 2013 में मेरी लास्ट फिल्म थी मेरी कंपनी जिसका म्यूजिक राइट लिया था हॉनन केलिंग उत्तम सिंग का म्यूजिक था वो फिल्म हमारी कंपनी की लास्ट फिल्म थी उसके बाद हम लोगों ने म्यूजिक कंपनी को बंद कर दिया क्योंकि यूटूब हम लोगों को तो आप यूटूब पे डिस्ट्रीटर कोई मतलब ही नहीं था तो इसलिए हम लोगों ने इसको बंधी कर दिया फिर मेकिंग के छेतर में हम लोग आगे कि अब फिल्मे करेंगे तो मतलब जो इसका मतलब यही है कि जब अर्निंग कम होने लगी तब आपने दूसरा फिर एक पढ़ाव अपना दूसरा शुरू कि हमारा सुलूसे में बिजनेस लाइन से ही आया तो बिजनेस के हिसाब से आया क्योंकि कोई और तो सौक था नहीं गीत लिखता था ना में जुए डेक्टर था सिंगर था तो हमें लगा कि अब जो है हमें कोई और लाइन चूज कर लेन फिल्म बना हैं तो उसका क्या रिस्पॉंस रहा है अच्छा रहा है मुझे दो हजार दस में किया था टेली फिल्म सुनेना एक अनोखी प्रेम कहानी आई डोनेट के उपर थी मैंने उस फिल्म का में मोटो था मेरा कि लोगों को प्रेडित करें आई डोनेट के लिए और ब लुद हम जुकश बड़ा करते हैं शुबकर गाने और स्टूडियो में बड़े सिंग्रो ने गया उसमें जो है और अच्छा-्रा में वहीं फिल्म को फ्ल्म को में और स्uk добрék लिए तो क्या कारण क्या लगता है कि में डिस्टिविशन का नहीं हो पाना वह हमारी पहली फिल्म थी और हमें भी उतना नौलेज नहीं था किस तरह क्या करना चाहिए हो था जब फर्स्ट बारा बिजनेस करते हैं तो कहीं न कहीं कुछ न कुछ प्रावलम आती है तो इसकी वज़ हैं बहुत प्लानिम मित्र हैं पंजाब के फेमस सिंगर है राज जुजार उन्हों पंजाबी दो फिल्में की हुई है उनको आजे लीड आजे उनको लिया मैंने उनको बॉली वुड में एक इंट्री दी वह एक्टर आजे प्लेबैक सिंगर दोनों उनको मैंने दिया और वहां की फिल्मों में भी उनको हम लोगों ने फर्स टाइम बॉली वुड में देख दिया तो ऐसा लग रहा है कि जैसे पहली बार ब्रेक देने करण हो सकता है डिस्ट्रीटर उसमें ध्यान नहीं दिया हूं कई चीजे थी मेकिंग तो हमारी अच्छी थी कई और चीजे थ हमने फिल्म सुरुबात की तो उसमें बड़ा मैटर चल रहा था पदकारों को पर हमले हो रहे थे यह रहे थे थी थीम उठाते हैं वहां से तो हम थीम उठाई फिर यह हुआ कि पदकार को डायेट हम टार्गेट करते हैं तो होगा ने एक कहीं किसी को लेना पड़े पदका क्या वह हमने दिखाया तो अभी यह रिलीज हो चुकी है या यह फिल्म पदकारों को पर दाजल लिष्ट है इसको हमने रोक के रखा कि टेक्स फ्री का मैटर चल रहा है जो है हम चाहते हैं कई स्टेटे गवर्मेंट से हमने प्रोमो भेजे हुए हैं सिब हम चाहते हैं टे पर लगा हुआ है उसके अधार के सीरियल के तरफ भी आपने अपने आपको मुड़ा है जी अभी करीब एक महीना पहले मैं जी टीवी के लिए एक सो बागमान अपनों का मैंने अभी सूट किया जो है अभी उस एडिट होके चैनल को गया है अभी चैनल आगे जो फीड़ किया लगता है जो बने के बाद निर्मान होने के बाद उसमें क्या फीड़ बैक क्या मिल पाएगा तो हमने अपने असतर बहुत अच्छा सूट किया है अब डिपेंड होता है कि चैनल हमें टिलिकास डेट कब दे रहा है डिवी चैनल अब प्राइबेट चैनलों की कहनी अ सब्सक्राइब करते हैं तो आप लोग मनें बना कई बनते हैं कुट मतलब नहीं हमें से मतलब से मतलब है उन चैंब में लाग्रार अब हरüyorsun तो फिर हमें चैनल से मतलब रहेगा चैनल से पेमेंट लेना उसके लिए हमें ना तो इस पॉंसर ढूने जरूरत है अब तक जैसे सफर जैसे आपका शुरू से लेकर अब तक रहा उसमें भी कई ऊच नीच रहे होंगे बहुत रहे जो हुताओ चड़ाओ इतने रहे कि कभी भी ऐसा लगता था कि जो है हमारी पहली फिल्म के बाद इतनी रुकाउटें आई दो-दो इस सुफिया जब किया दो-दो डायेक्टर स्चेंज हुए जो है कि नहीं समझ में आ रहे थे मुझे फिल्म सुरू करने पर दो-डायेक्टर हटाया मीडिया में कई बार नाम गया उनका हटाना पड़ा मेरे लिए बड़ी मतला बहुत ही प्रॉब्लम आई बहुत दीरे दीर किया हुआ कि करते गए करते गए जो है और लास्ट मुविम्में हमने बड़ी मुश्किलों सो पहल नियाम करते रहें उसमें बहुत सी चीज़ा आप सीखें घे तो कभी है इसा लगा की मैस कधी जुका included नहीं मेरा इसकी मेरे की यह जुका नहीं रहा कि सूरू सेप्सें कोई की मुझे कभी सिंगर बनने का सोचा मैंने ना राइटर बनने का सोचा और ना कभी मैंने डायेक्शन की तरफ भी ध्यान नहीं दिया यह था कि सिर्फ पूरूसर मेकिंग करें वही हमारे लिए अच्छा ने कुल मिलाके कि पैसे की जो अर्निंग आना चाहिए उसके तरफ सबसे ज़्यार जाए तो अब थोटा सा एक ब्रेक लेते हैं ब्रेक के बा बाते करेंगे